नमस्कार, taratra boys यूट्यूब चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। UP विधानसभा चुनाव 2022 का आज बिगुल बज चुका है। वहीं UP के अंदर आज प्रथम चरण के चुनाव प्रारंभ हो चुके हैं अट्ठावन सीटों पर और पहला जो रुझान सामने आया है उसकी आज बात करने वाले हम इस वीडियो के अंदर। आप वीडियो के एंड तक जरूर बने रहे। वहीं UP के अंदर आज प्रथम चरण की अट्ठावन सीटों पर चुनाव है और UP का पहला जो रुझान सामने आया है उसके अंदर चौपन फीसदी मतदान संपन्न हो चुके हैं अट्ठावन सीटों पर। वहीं दोस्तों 403 सीटों का ये ओपिनियन पोल है। प्रथम चरण की अट्ठावन सीटों के साथ में आज कौन बन रहा है UP का सीएम प्रथम रुझान के तहत में। वहीं आज पहला चरण भी है और UP के अंदर बढ़ चढ़कर लोग मतदान के इस पर्व के अंदर हिस्सा भी ले रहे हैं। वहीं दोस्तों अगर आप भी अभी तक वोट नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी मतदान कीजिए, क्योंकि आपकी एक वोट की लाखों की कीमत होगी और अगले पांच साल तक आपका भविष्य तय किया जाएगा कि आपका कौन बनेगा सीएम। वहीं दोस्तों इस वीडियो के अंदर आप बात करने वाले हैं आज 403 सीटों पर पहले रुझान के तहत अट्ठावन सीटों की कि किस पार्टी को कितना ज्यादा मतदान मिल रहा है। वहीं चौपन फीसदी मतदान संपन्न हो चुका है, जो आंकड़े सामने आए हैं हमारी टीम को। सबसे पहले अगर दोस्तों बात करें रुझानों के तहत में 403 सीटों पर दोस्तों मैं बात करने वाला हूं। वाराणसी की आठ सीटें हैं जो आठ की आठ BJP को जा रही है। आगे दोस्तों सीतापुर की बात करें, नौ सीटें हैं जिसमें आठ सीटें BJP को, एक सीट समाजवादी पार्टी को मिल रही है। वहीं दोस्तों आगे बात करते हैं गोरखपुर की नौ सीटों पर, जिसमें नौ की नौ सीटें BJP पार्टी को दी जा रही है प्रथम चरण के रुझानों के तहत में। दोस्तों 403 सीटों का ये सर्वे है, आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। आजमगढ़ की बात करें, कुल 10 सीटें जिसमें एक BJP को, नौ सीटें समाजवादी पार्टी जीत रही है। प्रयागराज की बात करें, कुल 12 सीटें हैं जिसमें 11 सीटों पर BJP, एक सीट पर समाजवादी पार्टी, बाकी का सुपड़ा साफ नजर आ रहा है पहले रुझानों के तहत में। वहीं दोस्तों आगे बात करते हैं प्रतापगढ़ की सात सीटों पर, जिसमें BJP को पांच सीटें, समाजवादी पार्टी को दो, बीएसपी कांग्रेस को जीरो जीरो सीट मिल रही है। आगे दोस्तों एटा की बात करें, कुल चार सीटें जिसमें दो BJP, दो समाजवादी पार्टी जीत रही है, बाकी पार्टियों का यहाँ से भी सुपड़ा साफ नजर आ रहा है प्रथम चरण के रुझानों की चौपन फीसदी मतदान होने के बाद में। गोंडा की सात सीटें जिसमें छह प्रतिशत लगातार सीटें बढ़ती हुई नजर आ रही है। वहीं आपको बता दें कि लखनऊ की नौ सीटें हैं जिसमें छह BJP को, दो समाजवादी पार्टी जीत रही है, बाकी को जीरो जीरो सीट। बाराबंकी की बात करें, कुल छह सीटें जिसमें चार BJP, दो समाजवादी पार्टी, बीएसपी कांग्रेस को जीरो जीरो सीट। आगे दोस्तों बात करते हैं औरैया की तीन सीटों पर, जिसमें तीन सीटें BJP पार्टी को जाती हुई नजर आ रही है। वही दोस्तों आगे बात करते हैं जालौन की तीन सीटें हैं जो तीन की तीन BJP पार्टी को जाती हुई नजर आ रही है। बागपत की तीन सीटें हैं जिसमें एक BJP, एक समाजवादी पार्टी और एक बीएसपी पार्टी जीत रही है, कांग्रेस को यहाँ से जीरो सीट। कानपुर नगर की कुल दस सीटें जिसमें आठ BJP, एक एसपी और बीएसपी को एक सीट, कांग्रेस को यहाँ से भी जीरो सीट मिल रही है। आगे दोस्तों बात करते हैं बलिया ज़िले की सात सीटों पर, जिसमें सात सीटें हैं, चार BJP, दो एसपी और एक बीएसपी पार्टी जीत रही है। आगे दोस्तों बलिया के बाद में बात करते हैं कुशीनगर की सात सीटों पर, जिसमें पाँच BJP, एक एसपी, एक बीएसपी, कांग्रेस को यहाँ से भी ज़ीरो सीट मिल रही है। वहीं रायबरेली की बात करें, कुल छह सीटें जिसमें तीन BJP, एक एसपी, एक बीएसपी, एक कांग्रेस पार्टी जीत रही है। जौनपुर की बात करें, कुल नौ सीटें जिसमें BJP को पाँच, एसपी को तीन, बीएसपी को एक, कांग्रेस को ज़ीरो सीट दी गई है। बिजनौर की बात करें, कुल आठ सीटें जिसमें पाँच BJP, एक एसपी, एक बीएसपी, एक कांग्रेस पार्टी जीत रही है बिजनौर ज़िले की आठ सीटों में से। वहीं दोस्तों आगे बात करते हैं सहारनपुर UP की सात सीटों पर, जिसमें चार BJP, तीन SP, zero zero BSP Congress party को है। सुल्तानपुर की बात करें, कुल पाँच सीटें जिसमें दो BJP, तीन एसपी, बीएसपी कांग्रेस को यहाँ से भी ज़ीरो सीट दी गई है। आगे दोस्तों गाजीपुर की बात करें, कुल सात सीटें जिसमें चार BJP, दो एसपी पार्टी, बीएसपी को ज़ीरो, कांग्रेस को एक सीट दी गई है। फतेहपुर की बात करें, कुल पाँच सीटें जिसमें दो BJP, दो एसपी, बीएसपी, कांग्रेस को ज़ीरो ज़ीरो सीट मिल रही है। वहीं दोस्तों फतेहपुर के बाद में मुरादाबाद की बात करें, छह सीटें जिसमें दो BJP, दो एसपी, एक बीएसपी और एक सीट कांग्रेस पार्टी को यहाँ से भी मिल रही है। आगे दोस्तों बात करते हैं बहराइच की सात सीटों पर, जिसमें पाँच BJP को एक एसपी, एक बीएस, ज़ीरो बीएसपी और एक सीट कांग्रेस पार्टी जीत रही है। आगे बरेली की बात करें, कुल नौ सीटें जिसमें चार BJP, दो एसपी, दो बीएसपी, कांग्रेस को यहाँ से भी ज़ीरो सीट मिल रही है। वहीं दोस्तों आगे बात करती है चंबल की चार सीटों पर, जिसमें एक BJP, तीन एसपी, बीएसपी, कांग्रेस को ज़ीरो ज़ीरो सीट दी जा रही है। अयोध्या की बात करें, कुल पाँच सीटें जिसमें पाँच की पाँच BJP पार्टी को दी जा रही है, बाकी पार्टियों को ज़ीरो ज़ीरो सीट मिल रही है। वहीं दोस्तों आगे बात करते हैं हरदोई की आठ सीटों पर, जिसमें पाँच BJP, दो एसपी, बीएसपी को एक, कांग्रेस पार्टी को यहाँ से भी ज़ीरो सीट मिल रही है। वहीं उन्नाव की बात करें, कुल दो सीटें जिसमें दो की दो BJP पार्टी जीत रही है। आगे दोस्तों लखीमपुर खीरी की बात करें, कुल आठ सीटें जिसमें पाँच BJP, दो एसपी, बीएसपी को ज़ीरो सीट है और कांग्रेस पार्टी को यहाँ से एक सीट मिल रही है लखीमपुर की आठ सीटों पर। वहीं दोस्तों लखीमपुर के बाद में अगर बात करें उत्तर प्रदेश के अंदर मेरठ की सात सीटों पर पाँच BJP, एक एसपी, एक बीएसपी, कांग्रेस को यहाँ से भी ज़ीरो सीट मिल रही है। वहीं दोस्तों आगे बात करते हैं मेरठ के बाद में अम्बेडकर की पाँच सीटों पर, जिसमें तीन BJP, दो सीटें एसपी पार्टी जीत रही है। वहीं दोस्तों इसके बाद में आगे बात करते हैं अमरोहा की चार सीटों पर, जिसमें एक BJP, एक एसपी, एक बीएसपी, एक सीट कांग्रेस पार्टी जीत रही है। वहीं दोस्तों आगे बात करते हैं वहीं दोस्तों आगे बात करते हैं गाजियाबाद की पांच सीटों पर, जिसमें तीन BJP, एक बीएसपी और एक सीट कांग्रेस पार्टी जीत रही है। समाजवादी पार्टी को ज़ीरो सीट। बदायूं की छह सीटें जिसमें दो BJP, दो एसपी, बीएसपी एक, कांग्रेस भी एक सीट जीत रही है। आगे दोस्तों बात करते हैं फिरोजाबाद की पांच सीटें जिसमें एक BJP, दो एसपी और दो सीटें बीएसपी पार्टी जीत रही है। कांग्रेस पार्टी को ज़ीरो सीट दी जा रही है। वहीं फिरोजाबाद के बाद में अगर बात करते हैं आगरा की नौ सीटों पर, जिसमें पाँच BJP, तीन एसपी, बीएसपी को एक, कांग्रेस पार्टी दो सीटें जीत रही है आगरा की नौ सीटों में से। आगे बात करते हैं दोस्तों मुजफ्फरनगर की छह सीटों पर, जिसमें एक BJP, तीन एसपी पार्टी, बीएसपी को एक, कांग्रेस पार्टी दो सीटें जीत रही है। आगे दोस्तों बात करते हैं शाहजहांपुर की छह सीटों पर, जिसमें दो BJP, तीन एसपी, एक बीएसपी, कांग्रेस पार्टी को यहाँ से भी ज़ीरो सीट मिल रही है। वहीं दोस्तों आगे बात करते हैं देवरिया की सात सीटों पर, जिसमें चार BJP, दो एसपी पार्टी, बीएसपी एक, ज़ीरो कांग्रेस पार्टी को एक सीट मिल रही है। आगे दोस्तों बात करते हैं हमीरपुर की दो सीटों पर, जिसमें दो की दो BJP पार्टी जीत रही है आज के पहले रुझान ओपिनियन पोल सर्वे के मुताबिक। वहीं दोस्तों बागपत की बात करें, कुल तीन सीटें जिसमें एक BJP, एक एसपी, एक बीएसपी, कांग्रेस पार्टी को यहाँ से भी ज़ीरो सीट मिल रही है। आगे दोस्तों महोबा की बात करें, कुल दो सीटें जिसमें दो की दो BJP पार्टी जीत रही है, बाकी पार्टियों को ज़ीरो ज़ीरो सीट दी जा रही है। वहीं दोस्तों आगे बात करते हैं हमीरपुर की दो सीटों पर, जिसमें दो की दो BJP पार्टी जीत रही है, बीएसपी कांग्रेस को ज़ीरो ज़ीरो सीट मिल रही है। आगे दोस्तों कौशाम्बी की बात करें, कुल तीन सीटें जिसमें दो BJP, एक एसपी, बीएसपी कांग्रेस को ज़ीरो ज़ीरो सीट मिल रही है। वहीं दोस्तों कौशाम्बी की बाद में अगर बात करें औरैया की तीन सीटों पर, जिसमें एक BJP, एक एसपी, एक बीएसपी, कांग्रेस को ज़ीरो सीट मिल रही है यहाँ औरैया ज़िले की तीन सीटों में से। आगे दोस्तों अमेठी की बात करें, कुल चार सीटें जिसमें तीन BJP, एक एसपी, एक बीएसपी ज़ीरो ज़ीरो सीट जीत रही है। काशीराम नगर की बात करें दोस्तों, उत्तर प्रदेश के अंदर तीन सीटें जिसमें तीन की तीन BJP पार्टी जीत रही है। वही दोस्तों काशीराम नगर के बाद में अगर बात करें UP के अंदर दोस्तों चंदौली की चार सीटों पर, जिसमें दो BJP, दो एसपी पार्टी, बीएसपी कांग्रेस को यहाँ से भी ज़ीरो ज़ीरो सीट मिल रही है। वहीं इटावा की बात करें दोस्तों, UP के अंदर चंदौली के बाद में तीन सीटें जिसमें दो BJP और एक सीट एसपी पार्टी जीत रही है, बीएसपी कांग्रेस को ज़ीरो ज़ीरो सीट है। वहीं दोस्तों इटावा के बाद में उत्तर प्रदेश के अंदर बात करें बुलंदशहर की सात सीटों पर, जिसमें पांच BJP, एक एसपी, एक सीट बीएसपी, कांग्रेस को यहाँ से भी ज़ीरो सीट दिखाई दे रही है। आगे दोस्तों मिर्जापुर की बात करें, कुल पांच सीटें हैं जिसमें तीन BJP, दो एसपी पार्टी जीत रही है, बीएसपी कांग्रेस को यहाँ से भी ज़ीरो ज़ीरो सीट मिल रही है। वही दोस्तों अब UP के 403 कुल सीटों पर बात करें, जहां BJP पार्टी को 290 सीटें दी जा रही है, 100 सीटों पर समाजवादी पार्टी, 8 सीटों पर बीएसपी पार्टी और 4 सीटों पर कांग्रेस पार्टी जीत रही है। तो ये था दोस्तों प्रथम चरण की अट्ठावन सीटों के साथ साथ में 403 सीटों का सबसे बड़ा महाओपिनियन पोल सर्वे, जो UP के अंदर प्रथम चरण के समाप्त होते ही बड़े तौर पर बड़ा उलटफेर मचाता हुआ नजर आएगा UP की 403 सीटों पर। इस बार योगी आदित्यनाथ एक बार फिर सत्ता के अंदर लौटते हुए नजर आ रहे हैं और UP के अंदर जो रुझान सामने आ रहे हैं प्रथम चरण के जो देखने को मिल रहे हैं, चाहे वो किसी भी न्यूज चैनलों के हो, उसके मुताबिक UP के अंदर BJP पार्टी काफी ज्यादा बढ़त बताती हुई नजर आ रही है। वहीं आपको ये भी बता दें कि इस बार योगी आदित्यनाथ के सामने सभी पार्टियों का सुपड़ा साफ होता हुआ नजर आ रहा है, चाहे वो चंद्रशेखर हो या फिर Akhilesh Yadav के नेता हो। योगी के सामने किसी की चलती हुई नजर नहीं आ रही है। और दोस्तों, आपने अभी तक वोट नहीं किया है तो जल्द से जल्द जाकर वोट के इस महापर्व के अंदर अपना हिस्सा जरूर दीजिएगा। मिलते हैं नए ओपिनियन पोल के साथ में। जय हिंद।